Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक shimmery eye with glossy lip makeup look. ये मैंने क्रिएट किया है using a blue shimmery eye shadow, जो Glossy Lips के साथ बहुत ही ज़्यादा स्टनिंग लग रहा है। I hope आपको भी ये लुक पसंद आ रहा होगा। तो गाइस, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने जो ये लुक किया है काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आप भी कर सकते हो। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ। तो चलिए, तो यहाँ पे मैंने अपने बालों को पहले अच्छे से वो कर ली, फिर मैंने मामा अर्थ का टोनर यूज़ किया। यहाँ पे सबसे पहले मैं मामा अर्थ का रोज़ टोनर अपने फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। ये एक बहुत ही रिफ्रेशिंग टोनर है जो आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है। जब तक ये टोनर अच्छे से फेस में एब्जॉर्ब नहीं हो जाता तब तक मैं कुछ भी अप्लाई नहीं करूँगी। तो ये मेरा टोनर एब्जॉर्ब हो चुका है। अब मैं यहाँ पे उपटन का जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रही हूँ। ये मॉइस्चराइज़र्स बहुत ही लाइट वेट है और हाइड्रेटिंग है और गर्मियों में बिल्कुल भी चिपचिप नहीं करता है। ये स्किन को बहुत अच्छी तरह से मॉइस्चराइज़ कर देता है और लगाने के बाद स्किन फ्रेश और स्मूथ फील करती है। मैंने इसे अच्छे से अपने चेहरे पर अप्लाई कर लिया है और ये स्टेप आपको ज़रूर फॉलो करना चाहिए ताकि आपका मेकअप जो है ना फ्लॉलेस लगे। उसके बाद मैंने लिप बाम अप्लाई कर रही हूँ जो मेरे लिप्स को सॉफ्ट और हाइड्रेटेड रखता है। मैंने यहाँ पे गाइस प्राइमर अप्लाई नहीं करूँगी, तो यहाँ पे अब मैं फेस पे जो है ना डायरेक्ट लैक्मे का फाउंडेशंस यूज़ करूँगी। फाउंडेशंस को मैं यहाँ पे डॉट डॉट करके अप्लाई करूँगी ताकि प्रोडक्ट इवनली स्प्रीड हो और नेचुरल फिनिश मिले। यहाँ पे मैं फाउंडेशंस अप्लाई कर रही हूँ डॉट डॉट करके। ये मेथड बहुत ही सिंपल और इफ़ेक्टिव है। आपको बस अपने फेस पे थोड़ा थोड़ा फाउंडेशंस डॉट फॉर्म में लगाना है। फॉरहेड, चीक्स, नोज़, चीन सब जगह इवनली इसे फाउंडेशंस अच्छी तरह से ब्लेंड होता है और कवरेज भी है ना नेचुरल दिखती है। जब आप डॉट करके लगाते हो तो प्रोडक्ट इवनली स्प्रीड होता है और आपको ज़्यादा फाउंडेशंस यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। फिर मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लिया है ताकि एक स्मूथ फ्लॉलेस फिनिश मिले। अगर आप फाउंडेशंस नहीं लगाना चाहते हैं तो आप बीबी क्रीम या सीसी क्रीम भी यूज कर सकते हो। ये दोनों लाइट वेट होते हैं और नेचुरल कवरेज देते हैं। बीबी क्रीम स्किन को हाइड्रेट करती है और थोड़ा कवरेज देती है, जबकि सीसी क्रीम कलर करेक्शंस के लिए परफेक्ट होती है जो अनइवन स्किन टोन को बैलेंस करती है। अब मैंने मेबलिन का कंसीलर यूज किया है और ये कंसीलर काफ़ी अच्छा लगा, लेकिन अब ये कंसीलर ख़त्म होने वाला है। मैंने इसे अपने डार्क सर्कल्स के पास अप्लाई किया है और थोड़ा सा इंस्टेंटली फेस में चेंज दिख रहा है। कंसीलर लगाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ये आपके फेस के इम्परफेक्शंस को कवर करता है और मेकअप लुक को फ्लॉलेस बनाता है। मैंने कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है ताकि कुछ भी अनइवन ना दिखे।
अब मैं आगे बढ़ रही हूँ और मेरा बेस मेकअप काफ़ी फ्रेश और स्मूथ लग रहा है। इस तरह से आप स्पॉन्ज की हेल्प से अपने फेस पे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं ताकि आपके फेस में जो है लाइट भी आए और आपको अच्छा लगे। तो यहाँ पे अब अब मैं अपनी आईब्रोज़ को शेप कर रही हूँ। जब आप आईब्रोज़ को थोड़ा फॉर्म करते हो तो वो इवन और वेल डिफाइंड लगता है, जो ओवरऑल मेकअप लुक को इन्हेंस करता है। आईब्रोज़ को प्रॉपरली शेप करना मेकअप का इम्पॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ये आपके फेस को एक स्ट्रक्चर लुक देता है। थोड़ा सा फील करने के बाद आईब्रोज नेचुरल और परफेक्टली ग्रूम्ड लग रही है और मेकअप लुक बिल्कुल बैलेंस्ड दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे मैं कॉम्पैक्ट की हेल्प से मैंने अपने पूरे फेस को अच्छे से सेट कर लिया है ताकि बेस लॉन्ग लास्टिंग और स्मूथ लगे। अब मैं मेबलिन का कॉम्प्लेक्ट कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ जो मैं ब्रॉन्जर की तरह अप्लाई करती हूँ। इससे फेस को थोड़ा सा वार्मथ और डायमेंशंस मिलता है जो कॉन्टोरिंग से और इन्हेंस हो जाता है। ब्रॉन्जर लगाने से फेस पर नेचुरल शेडो क्रिएट होता है जो फीचर्स को हाईलाइट करता है और ओवरऑल लुक को डिफाइन करता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पिंक टेल किया है जो कि बहुत ही काफ़ी फेस जो है ना क्यूट सा लगता है। मैं ब्रॉन्जर को, चिक्स को, हेलोस को, ज्वेलिंस को और फोरहेड को साइड्स पर अप्लाई किया है। थोड़ा ब्लेंड करने से नेचुरल फिनिश आती है। अगर आप अच्छे से ब्लेंड करोगे तो ये एक स्मूथ और सीमलेस इफेक्ट देगा, जैसे आपके फेस पे एक लाइट कॉन्टोरिंग हुई हो। कॉन्टोरिंग और ब्रॉन्जिंग से फेस एक नेचुरल ग्लो और प्रोफेशनल टच देता है। अब मैं अंडर आइज़ को बेकिंग करूँगी ब्राउन कलर से अप्लाई करके। ये स्टेप हेल्प करता है मेकअप को शेड करने में और डार्क सर्कल्स को कवर करने में। और डार्क सर्कल्स को कवर करने के बाद मैं फ्लफ़ी ब्रश से ही ब्राउन कलर को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। फिर मैं ब्राउन से शुरू करते हुए ब्लू आई शेडो अप्लाई करूँगी। स्टार्टिंग में मैंने ट्रांजिशन सेट को सेट करना ज़रूरी होता है ताकि ब्लेंडिंग स्मूथ हो। मैंने थोड़ा सा साइड में ब्लैक कलर भी यूज किया है। आई शेडो बहुत ही ज़्यादा इस तरह से मतलब क्या होता है कि ब्राउन से शुरू करते हुए मैंने ब्लू आई शेडो अप्लाई किया है। स्टार्टिंग में ट्रांजिशन सेट्स को सेट करना ज़रूरी होता है ताकि ब्लेंडिंग जो है ना स्मूथ हो। मैंने थोड़ा सा ब्लैक भी किया है और इससे ब्लेंड करने के बाद काफ़ी ब्रश की हेल्प से अप्लाई कर रही हूँ जो लुक को डेप्थ देता है। इस तरह से मैं अपने आईज़ मेकअप कंप्लीट करूँगी। जब आप साइड में थोड़ा सा ब्रश से भी अपने आँखों के पास को है थोड़ा सा हटा के आपका फ्रेश लुक देगा। तो इस तरह से मैंने अपनी आईज़ को लुक दिया है, तो काफ़ी अच्छा सा लग रहा था देखने में। तो इस तरह से मैं हल्का हल्का ब्रश की हेल्प से बहुत टचअप देने की कोशिश की है और फिर मैंने अच्छे से उसको ब्लेंड किया है ब्रश की हेल्प से। तो मैंने ब्लू शिमरी आई शेडो भी अप्लाई किया है जो चमकदार और वाइब्रेंट है। ये आई शेडो मेरी आईज़ लुक को बहुत ही ग्लैमरस बनाता है। जब आप शिमरी शेड्स यूज करते हो तो वो आईज़ को ब्राइट और अट्रैक्टिव दिखाते हैं।
मैंने इस ब्लू शेड को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ताकि कोई हर्ष लाइंस ना रहे और लुक बिल्कुल सेमलेस लगे। इस तरह से shimmery blue eye makeup complete होने के बाद ये बहुत ही स्टनिंग और पार्टी रेडी लग रहा है। तो गाइज़ ये इस तरह से मैंने साइड्स में थोड़ा सा आईलाइनर लगाने की कोशिश की है तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी मतलब बहुत ही अच्छी तरह से मैं ये यूज़ करूँगी, आप लोग देखना। यहाँ पर मैं मेबलिन का आईलाइनर अप्लाई करूँगी, जो थोड़ा स्मोकी इफ़ेक्ट देने के लिए परफेक्ट है। स्मोकी आईलाइनर लुक क्रिएट करने के लिए मैं आईलाइनर को लेस लाइन के करीब अच्छे से अप्लाई करूँगी और फिर उसे थोड़ा सा स्मज किया है ताकि वो सॉफ्टर और ब्लेंडेड दिखे। ये लुक आईज़ को और भी ड्रामेटिक और इंटेंस बनाता है और शिमरी ब्लू आई शेडो के साथ मिलकर एक स्टनिंग कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करता है। इस स्मोकी आईलाइनर से मेरा आईज़ मेकअप और भी कंप्लीट और सॉफ्ट स्केटेड लग रहा है। तो अब मैं दोनों आँखों में वाइट कलर का काजल अप्लाई कर रही हूँ ब्रश की हेल्प से। वाइट काजल आइज़ को है ना ब्राइटन करने और ओपन लुक देने के लिए परफेक्ट होता है। इससे मैंने इनर कॉर्नर्स और लोअर वाटर लाइन पर अप्लाई किया है, जो मेरी आइज़ को और भी एक्सप्रेसिव बनाता है। ये स्टेप मेरे ओवरऑल आइज़ मेकअप को फ्रेश और अवेक फील करवाता है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कॉन्टरिंग किया है, उसे हाथ से अच्छे से ब्लेंड किया है, फिर मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है नाक के पास और चीन पर, जो मेरे लुक को और भी ग्लोइंग बनाता है। इस लुक को कंप्लीट करते हुए मैंने आउटर कॉर्नर्स पर लिफ्ट इफ़ेक्ट देने के लिए आईलाइनर मतलब लिफ्ट लिप पे आईलाइनर लगाया है। अब मैं पिंक कलर की लिपस्टिक अप्लाई करूँगी, जो इस सिमरी आईज मेकअप के साथ बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रास्ट क्रिएट होगा। रेड फिनिश देती है। ये लिपस्टिक मेरे शिमरी ब्लू आईज के साथ बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करती है और ओवरऑल लुक को ग्लैमरस बनाती है। तो गाइज़ आप मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको ये लुक कैसा लगा, क्या मैं इस मेकअप में अच्छी लग रही हूँ? आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ मुझे अपने थॉट्स ज़रूर शेयर करें। तो यहाँ पे फिर मैंने लिपस्टिक को कंप्लीट एंड गाइज़ आपको ये लुक पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपको यहाँ और भी इंटरेस्टिंग मेकअप ट्यूटोरियल्स और टिप्स मिलेंगे। अगर आपको कोई सजेशंस या क्वेश्चंस हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में बताएं। मैं आपके फीडबैक का इंतज़ार कर रही हूँ। Thank you for watching. तो ये लुक आपके लिए कैसा लगा गाइज़, आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ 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 ज़रूर बताएं।